जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vaastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने बेहद खास कार्यक्रम एस्ट्रो मूल मंत्र में। जी हां, एक ऐसा मूल मंत्र बहुत दिव्य शोध, बहुत दिव्य रिसर्च के बाद ये हम आप तक पहुंचाते हैं, जो आपके जीवन में खुशियों की वजह बन जाता है, जो आपके जीवन में उम्मीद की नई किरण लेकर के आता है, आपके जीवन में सुगमता और सरलता के रास्ते खोल देता है। ऐसा एक मूल मंत्र आपके लिए हमेशा समर्पित करते हैं, रोजाना लेकर के आते हैं। सबसे ज्यादा हमारा पसंद किया जाने वाला कार्यक्रम है एस्ट्रो मूल मंत्र। बहुत प्यार मिलता है इस कार्यक्रम को आप लोगों का। जानेंगे क्या है आज का मूल मंत्र। बता दें कि आज का मूल मंत्र विशेष रूप से उन व्यक्तियों को समर्पित है, उन वैवाहिक दंपतियों को समर्पित है, उन विवाहित दंपतियों को समर्पित है, उन हस्बैंड वाइफ को समर्पित है, उन पति पत्नी को समर्पित है जो संतान प्राप्ति की बहुत प्रबल इच्छा रखते हैं, लेकिन लाख कोशिशों के बाद भी संतान प्राप्ति का उपाय नहीं बन पा रहा है, लाख प्राप्त कोशिशों के बाद भी संतान प्राप्ति का योग नहीं बन पा रहा है। लाखों रुपए डॉक्टर्स के पास फूंक चुके हैं, बहुत जगह जा चुके हैं, लेकिन संतान प्राप्ति में फिर भी बाधा आ रही है, कुछ ना कुछ कारण आ जा रहा है। आज अगर आप भी उनमें से एक हैं तो आज का मूल मंत्र विशेष रूप से आपके लिए समर्पित है, या आपकी जानकारी में, आपकी रिश्तेदारी में कोई ऐसा व्यक्ति है तो ये मूल मंत्र विशेष आपके लिए है, आप उन तक पहुंचा सकते हैं। यह जिम्मेदारी आपकी बनती है। चलिए जानेंगे क्या है आज का मूल मंत्र और कैसे ये आपको लाभ दे सकता है। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, आगामी 23 और 24 अक्टूबर जयपुर में रहेंगे। जो लोग जयपुर या जयपुर के आसपास से हैं उनके पास एक स्वर्णिम अवसर है मुलाकात करने का, मिलने का। अगर आप फेस टू फेस हमसे मिलना चाहते हैं जयपुर में तो आप 23 और 24 अक्टूबर को मिल सकते हैं। फटाफट से नीचे दिए गए नंबर पर अपना अपॉइंटमेंट फिक्स करा लें ताकि आप मिल पाएं 23 और 24 अक्टूबर। बाकी समय आप हमसे गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं, दिल्ली एनसीआर में मिल सकते हैं, या फिर आप हमसे फोन पर भी संपर्क कर सकते हैं, टेलीफोनिक सलाह भी ले सकते हैं। चलिए, क्या है आज का मूल मंत्र, क्या है आज की रिसर्च और शोध आपके लिए, क्या करना है अगर आपको लाख कोशिशों के बाद भी संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही तो कैसे, क्या उपाय करने हैं, आइए जानते हैं। शुक्ल पक्ष के दौरान ही आपको एक कार्य करना है। सबसे पहली बात ध्यान दे लीजिएगा, मैं चाहे तो नोट भी कर सकते हैं, मैं हमेशा बोलता हूं, शुक्ल पक्ष के दौरान ही आपको ये कार्य करना है। और क्या करना है, एक बरगद का पत्ता लेना है आपको, एक बरगद का पत्ता लेना है और उसे धोकर उस पर कुमकुम से स्वास्तिक बना लें। फिर आप उस पत्ते में कुछ चावल और एक सुपारी रख दें और जब सूर्यास्त हो जाए, जब सूरज ढल जाए, तो उस सामग्री को, जो सारी सामग्री आपने बनाई, उसको आप किसी भी नजदीकी मंदिर में जाकर के चढ़ाए आए। फिर से ध्यान दें, एक शुक्ल पक्ष के दौरान बरगद का पत्ता ले लें, उसे धोकर उस पर कुमकुम से स्वास्तिक बना लें और पत्ते में कुछ चावल और एक सुपारी रख लें। जब सूरज ढल जाए तो सभी सामग्रियों को मंदिर में चढ़ाएं, किसी भी नजदीकी मंदिर में, और ईश्वर से प्रार्थना करें कि वो आपको संतान प्राप्ति का वरदान दें।
ऐसा कहते हैं कि निश्चित रूप से शीघ्र ही आपके आंगन में किलकारियां गूंजनी शुरू हो जाती हैं, आपका जीवन में संतान आगमन हो जाता है, आपकी सूनी गोद भरनी भर जाती है या भरने की एक कगार पर चल पड़ती है। एक और छोटी सी चीज मैं इसमें ऐड करना चाहूंगा, संतान सुख की प्राप्ति के लिए एक और छोटा सा उपाय आप कर लें कि जो महिला हैं जिनको संतान प्राप्ति में दिक्कत आ रही है, उस महिला को गेहूं के आटे की दो मोटी लोई बना लेनी है। आटे का पेड़ा भी बोलते हैं, आटे की लोई भी बोलते हैं बहुत सारी जगह पर। दो आटे की लोई, आटे का पेड़ा बना लें, दो मोटे मोटे थोड़े, और उसमें चने की भीगी हुई दाल और थोड़ी हल्दी मिला लेनी है। चने की भीगी हुई दाल अंदर उसमें भर दें, उसी में थोड़ा हल्दी भी डाल दें, और इस तरह से एक लोई तैयार करके, एक आटे का पेड़ा तैयार करके आप नियमित रूप से गाय को रोज सुबह खिलाना शुरू कर दें। जल्द ही आपकी गोद में संतान खेलेगी आपकी, बहुत जल्द आपको खुशियां मिल जाएंगी। संतान गोपाल मंत्र का पाठ अवश्य करते रहें। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो जरूर कर लें। ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।